Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन आज क्या फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। सो, ये एक शॉर्ट रीडिंग होती है और सारे स्टार साइंस के लिए है। सो, देखते हैं आज की रीडिंग में क्या आता है। सो फ्रेंड्स, मेरी प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिएगा आप, आपको पिक ए कार्ड रीडिंग्स भी मिल जाएंगी, कलेक्टिव रीडिंग्स भी मिल जाएंगी और उनमें आपको अपने फेवरेट टॉपिक्स मिल जाएंगे। सब की सब टाइमलेस हैं, ज़रूर देखिएगा। सो शुरू करते हैं कि आज आपके पर्सन की फीलिंग्स और थॉट्स क्या हैं। क्वीन ऑफ सोर्ड्स नज़र आ रहा है हमें। सो हो सकता है कि नाराज़गी चल रही। ओ वाओ, ये शुरू में भी आया था और फिर आ गया है। King of Wands, Aries, Three of Pentacles, Nine of Swords, Ten of Pentacles, Eight of Swords. Okay, मुझे लग रहा है ये इंसान रिकन्सिलिएशन चाहते हैं। Knight of Wands, okay, and then the Hermit. Bottom पर हमारे पास है जजमेंट, ये है मेजर रियलाइजेशन। स्टार, ये हीलिंग और होप का कार्ड है। Temperance, healing, balance, patience and Ace of Pentacles, fresh new start, realising कि वो बहुत ज़्यादा आपके साथ अनफेयर हो रहे थे, बहुत ज़्यादा आपको फॉर ग्रांटेड ले रहे थे, बट अब उनको ये रियलाइज़ हो रहा है कि उन्हें ये नहीं करना है। वो एक नया स्टार्ट आपके साथ करना चाहते हैं और आपको कुछ ऑफ़र करना चाहते हैं, कुछ बहुत real stable. So I feel कि आपके पर्सन को ये रियलाइजेशन हो रही है कि उनका बिहेवियर टुवर्ड्स you unfair था, उनका बिहेवियर अच्छा नहीं था। बेसिकली मुझे बिहेवियर का प्रॉब्लम लग रहा है बिकॉज़ ये जो नाइट ऑफ वॉन्ड्स है हमारे पास और फिर जो किंग ऑफ वॉन्ड्स है, इसको देखकर आई रियली फील कि जैसे एक मूडी एनर्जी होती है ना, और फिर बहुत ज़्यादा समटाइम्स एग्रेसिव हो जाना, आ, बहुत ज़्यादा मतलब कुछ भी बोल देना सोचे समझे बिना, और अपने मूड के हिसाब से चलना। कभी दिल किया तो बहुत बात कर ली, कभी दिल किया तो नहीं की, कोई इस तरह की चीज़ हो सकती है। सो उस सारी चीज़ में आप बहुत ज़्यादा हर्ट हो रहे थे और बहुत ज़्यादा वो आपको तकलीफ़ दे रहे थे, इन एंड आउट हो रहे थे, basically on and off, hot and cold, इस तरह थे आपके साथ ये इंसान। सो ये चीज़ उनको रियलाइज़ हो रही है कि उन्हें ऐसे नहीं करना चाहिए था आपके साथ, ऐसा होना नहीं चाहिए और चीज़ें चेंज होनी चाहिए। उनको बहुत ज़्यादा आपकी कमी का एहसास हो रहा है with this Five of Pentacles. मुझे ये भी बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज आ रहा है कि उन्होंने अपनी जॉब खो दी है या उनकी जॉब पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, उनकी जॉब अच्छी नहीं चल रही है।
कोई सेल्स मार्केटिंग का काम हो सकता है वो करते हों, एचआर में कोई हो, एचआर मैनेजर, जनरल मैनेजर, कुछ इस तरह की चीज़ हो सकती है। बहुत स्पेसिफिक मैसेज था, ऑब्वियसली सबके लिए नहीं होगा, बट I feel कि काम पर चीज़ें अच्छी नहीं चल रही हैं और कुछ लोग तो लिटरली लाइक जॉब खो दी है उन्होंने, तो ये इंसान बहुत परेशान है और अब उनकी जर्नी शुरू हुई है ग्रोथ की। अब ये इंसान लर्न करेंगे। जब आप बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में एक तकलीफ़ के फेस से गुज़रते हैं तब आप लर्न करते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब आपके पर्सन लर्न करना शुरू करेंगे, थोड़े से हम्बल होंगे, राइट? और ये जो उनका मूड का जो इशू है वो रिज़ॉल्व हो जाएगा, क्योंकि उन वो लर्न करेंगे कि इंसान को डाउन टू अर्थ होना चाहिए। कुछ चीज़ें इंसान के बस में नहीं होती हैं, कॉम्प्रोमाइज़ करना लाइफ में ज़रूरी है, फ्लेक्सिबल होना ज़रूरी है, झुकना ज़रूरी है। बेसिकली आपके पर्सन के लिए ये लाइफ लेसन है इस वक्त कि वो झुकना सीखें, बिकॉज़ उन वो झुकने की आदत नहीं है उन्हें। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वो अपना लाइफ लेसन ले रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, और मुझे लग रहा है कि आपके लिए बड़ा चैलेंजिंग है ये वाला टाइम, क्योंकि शायद आपके लिए बड़ा चैलेंजिंग हो रहा है उनसे दूर रह, दूर रहना, ऑब्वियसली हो रहा है। आप में से कुछ लोगों ने शायद उनके ऊपर गिव अप कर दिया है ऑलरेडी, बट कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है गिव अप करना, लेकिन डे बाय डे आप कोशिश कर रहे हैं उनसे दूर रहने की। सो यहाँ पर वर्गो बहुत स्ट्रॉन्ग है, एरीज, सेजिटेरियस, लीब्रा, ये स्टार साइंस यहाँ पर स्ट्रांगली हैं। इसमें से कोई आपका या आपके पार्टनर का हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं है। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.